भारत ने रविवार को अपनी आठवीं एशिया कप ट्रॉफी जीती जब उन्होंने रविवार को शिखर मुकाबले में Sri Lanka को 10 विकेट से हराया। सलामी बल्लेबाज शुभमन गिल और ईशान किशन ने इक्यावन रनों के लक्ष्य का आसानी से पीछा किया, क्योंकि Sri Lanka कुल स्कोर का बचाव करने में ज़्यादा कुछ नहीं कर सका, जो एशिया कप के एक दिवसीय प्रारूप में सबसे कम है। इससे पहले मोहम्मद सिराज ने 21 रन पर छह विकेट लेकर Sri Lanka को 50 रन पर समेटने का जादुई स्पेल बनाया। उनकी स्पेल ने सुनिश्चित किया कि लंका ने केवल 15.2 ओवर बल्लेबाजी की और यह भारत के खिलाफ उनका सबसे कम वनडे स्कोर भी था। भारी बादल छाए रहने के बावजूद Sri Lanka ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया और मैच निर्धारित समय तीन बजे से 40 मिनट बाद शुरू हुआ। तेज गेंदबाज वनडे इतिहास में एक ओवर में चार विकेट लेने वाले चौथे गेंदबाज बन गए और उन्होंने वनडे में सबसे तेज पाँच विकेट लेने के मामले में पूर्व लंकाई तेज गेंदबाज चामिंडा वास की बराबरी कर ली। हालाँकि सिराज की गेंदबाजी की खूबसूरती महज आंकड़ों से परे थी। पहले ओवर की तीसरी गेंद पर जसप्रीत बुमराह ने कुसल परेरा को कैच आउट कर दिया, जिसके बाद वह एक्शन में आए। कोलंबो की तुलना में लंदन जैसी परिस्थितियों में सिराज को बस गेंद को सही क्षेत्रों में पिच करना था। सिराज ने चौथे ओवर में तीन दशमलव एक, थ्री पॉइंट थ्री, थ्री पॉइंट फोर और तीन दशमलव छह गेंदों पर विनाश का नृत्य किया। पीड़ित पतुम निसानका, सदीरा समराविक्रमा, चैरित असलानका और धनंजय डी सिल्वा थे। लेकिन सिराज का काम अभी पूरा नहीं हुआ था। उन्होंने लंकाई कप्तान दासुन शनाका और कुसल मेंडिस को आड़ू से घेरकर उनका विनाश पूरा कर दिया। एक बार जब सिराज ने अपना स्पेल खत्म कर लिया तो लंकाई पारी में कुछ भी नहीं बचा था। हार्दिक पंड्या ने तीन विकेट लेकर मैच को अंतिम रूप दिया।